24 जून को कॉंग्रेस संसती दल किया दक्ष सोन्य गांधी और कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी सहित भारत ब्लोक की नेता उनने इस संसत परिसर में व्रोध परदशन किया व्रोध परदशन के दोरान कॉंग्रेस संस्था करने जैसी बात कर रही है इससे अदिक बडंबना पूर बात नहीं हो सकती कि जिस पार्टी ने आपात काल की गोश्ना करके इस संस्था की हत्या कर दी थी वही अब लोकतंत्र और सम्विधान की रक्षा करने की दुहाई दे रही है आपातकाल की उननचास्वी बरसी पर बीजेपी ने मंगलवार को कॉंग्रेस पर तीखा हमला पोला पियम मोदी ने इस सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म एक्स पर टूइट करते हुए कहा इमर्जेंसी के वक्ते कॉंग्रेस ने आजादी को खत्म कर दिया था और सम्विधान को रौन दिया था आज का दिन उन सभी महान पुरुषों और महिलाओं को शदांजली देने का दिन है जिनोंने आपातकाल का व्रोध किया आपातकाल की काले दिन हमें याद दिलाते हैं कि कैसे कॉंग्रेस ने पार्टी की बुनियादी आजादी को खत्म कर दिया था और भायत के सविधान को रौन दिया था जिसका हर भारतिय बहुत सम्मान करता है पियम मोधी ने आपातकाल पर बात करते हुए आगे कहा सत्ता पटे के रहने के लिए ततकालीन कॉंग्रेस सरकार ने हर लोकतांत्रिक सिधान की अभिल्ला की और देश को जिल खाना बना दिया था हर व्यक्ति कॉंग्रेस से असेहमत होता था, उसे प्रतार्ट किया जाता था, सबसे कमजोर वरू को निशाना बनानी के लिए समाजिक रूप से रिग्रेसिव प्रॉलिसी लागू की गई वही सोशल मीडिया प्रेट्वर्म एक्स पर टूइट करते हुई केंद्रि गरह मंत्रे मिश्वहा ने लिखा, देश में लोकतंत्र की हत्या और उस पर बार बार आघात करने का कॉंग्रेस का लंबा इतिहास रहा है, साल 1975 में आज की ही दिन कॉंग्रेस के दौरा लगाया गय भारत में ततकाली इन कॉंग्रेस सरकार द्वारा आपातकाल लगाया गया था, आपातकाल हमारे देश के लोकतंत्र के दिहास का वहे काला अध्याय है, जिसे चहा कर भी बुराया नहीं जा सकता, सत्ता के दुरुपियोग और तानाशाही का जिस तरह खुला खेल, उस तोर खेला गया, वहे कई राश नितिक दलों की लोकतंत्र के प्रती वज़िता पर बहुत बड़ा सवाले निशान खड़ा करता है, वही आपातकाल के 50 साल पूरी होने पर मुखे मंत्री, योगी, आधितनात ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए भारत के संसदिय लोकतंत्र का एक काला ध्याय, आज से ठिक 50 स्वर्श पूर्व, आज के दिन ही देर रात्री में हुआ था, जब कॉंग्रेस के ततकालिन सरकार ने भारत के समिधान का गला घोंडते वे, लोकतंत्र को पूरी तरह समाप्त करने की साजी स्रची थी, 25 जून 1975 रात के अंधेरे में, स्रीमती इंद्रा गांधी जी के नित्रुत्व में कॉंग्रेस की सरकार ने कैसे भारत के लोकतंत्र को नश्ट करने का प्रियास किया था, उस समय के सभी विपक्सी दलों की नेताओं को, उसमें से टल बहरी बाचपेई जी, से मौरार जी देसाई जी, से जैप्रकास नाराण जी, से लाल किष्णा डवानी जी, और विपक्स के सभी नेताओं को, बंद करके, लोकतंत्र के गले को पूरी तरह घोटने का प्रियास किया था, आज जब, पचास वर्स के उपरांद, हम इमर्जन्सी की उन यादों को स्मन करते हैं, तो स्वाभाई कृप से, कॉंग्रेस में चेहरे बदले होंगे, लेकिन उसका चरित्र, उसके हाव वहाव, आज भी वही हैं, जो 1975 में एक बरबर चेरा उस समय में कॉंग्रेस पार्टी का देखने को मिला था, आईए जानती हैं इंडरा गांधी के स्वैसले से, कैसे देश में मची थी उथल पुथल, 26 जून 1975 को भारते इतिहास का काला अध्याय माना जाता है, ये वो दिन था जब देश की परधान मंत्री इंडरा गांधी ने सत्ता के मुह में लोकतंत्र की हत्या कर दी थी, 26 जून 1975 की सुभर रेडियो पर तत्कालिन परधान मंत्री इंडरा गांधी की आवाज में एक संदेश सुनाई दिया, भाईयो और बहनो, राष्टर पती जी ने आपातकाल की घोशना की है, जिसके बाद लोकतंत्र को बंधक बना लिया गया, प्रेस पर ताली लगा दिये गये और लोकतंत्र के समर्थों को जिल में डाल दिया गया, आपातकाल की घोशना के साथी सभी नागरिकों के मौलिक अधिकार निलंबित कर दिये गये, अभी व्यक्ति का अधिकार ही नहीं जब इलाबाद हाई कोट प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी को राय बरेली के चुनाब अभियान में सरकारी मशीनरी के दुर्पियों के आरोप में उनके चुना को खारिस कर 6 साल तक चुनाब लड़ने पर रोक लगा दी थी आपातकाल से कुछ घंटे पहले यानी 25 जून 1975 को दिल्ली के रामडीला मैदान में जैप्रकाश नाराण की जनसभा हो रही थी जेपी इंद्रा गांधी के बस्टाचार, बिरोजकारी, महेंगाई की खिलाफ बोल रहे थे इससे इंद्रा गांधी को महसूस हुआ कि उनकी गद्धी को खत्रा हो सकता है लेकिन इंद्रा गांधी सत्ता की कुर्सी खाली करने के विचार में नहीं थी जिसके बाद इंद्रा गांधी ने 25 जून की राद देश में आपातकाल लागू करने का फैसला किया आधी रात को इंद्रा गांधी ने तक काली रास्टरपती फरकुदीन अली एहमत से आपादकाल के फैसले पर हस्ताक्ष करवा लिये। आपादकाल खोशित रहा।